हेलो दोस्तों तो चलिए आज हम बनाते हैं हेल्दी Oats और आटे की cookies. बहुत हेल्दी है क्योंकि ये गुड़ से बनेगी और ये बनेगी आटे से। तो देखिए मैंने Oats ले लिया, ये है quick Oats और ये है rolled Oats. दो Oats होते हैं तो दोनों को मैं दिखा देती हूँ। ये जो Oats है ना, ये quick Oats है, ये थोड़ी दरदरा रहेगी, टूटी हुई, और rolled Oats हो गए जो ना साबुत रहेगी। अगर आपको डालना है तो दोनों डालें, नहीं होगा तो कोई एक भी रहेगा तो चलेगा। तो मैं यहाँ डाल देती हूँ मिक्सर जार में, इसकी मैं एक powder बना लूँगी और मैं आपको सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, आप वहाँ से देख लेना। पर ये cookies बहुत टेस्टी है और हेल्दी भी है, बिना केमिकल की कुछ भी नहीं डालना, कोई केमिकल नहीं। ऐसे लेके मैं चलनी से चाल लूँगी, बस इसे चालना है, लेकिन ऊपर जो आ जाए ना उसे फेंकना नहीं है, उसी में डाल देना फिर से। दरदरा है, अच्छा लगता है ये। इसके बाद मैंने आटा ले लिया, घर का खाने वाला गेहूँ का आटा, नमक ले ली, baking powder ले ली भी इसमें छाननी में, और इसे अच्छे से छान के ले लेना है। और ये cookies बना के एयर टाइट डब्बे में आराम से दो तीन महीने चलेगा। यहाँ rolled Oats है, उसमें से आधा मैं डाल दूंगी, आधा मैं रख दूंगी ऊपर से कोटिंग के लिए। यहाँ ड्राई फ्रूट है, यहाँ ड्राई फ्रूट में आपको जो चाहिए ना ले सकते हैं, नहीं भी लेंगे फिर भी चलेगा। अगर बच्चों को बनाना है तो ड्राई फ्रूट नहीं डालो तो क्या करो कि दो मुट्ठी ना आप चोको चिप्स डाल दीजिए। और ये है sugar, ये ब्राउन sugar है, तो ब्राउन sugar अब अगर आपको डालना है तो डालिए, नहीं तो वाइट sugar डालना है तो डालिए, नहीं तो गुड़ की powder मार्केट में मिलता है आपको, वो डालना है तो डालिए। तीनों में से कुछ भी डालिए, पर जितना लिखा रहेगा उतना ही क्वांटिटी जाएगी, चाहे वाइट sugar की powder, चाहे ब्राउन sugar की powder, या चाहे जागरी powder, जो भी हो, पर तीनों की वही रहेगी रेशो। और मैंने उसे अच्छे से मिक्सर जार में पेस्ट के एक बाउल में ले ली। यहाँ मैंने ले लिया है butter, इसे क्या करूँगा अच्छे से फेंट लेंगे। तो जितना आपको गुड़ की powder लेना है, अगर गुड़ की powder ना हो तो उतने आप वाइट sugar के powder लीजिए, अगर उसमें नहीं बनाना है तो उतने अगर आपके पास है ना ब्राउन sugar की powder, तो ब्राउन sugar ऐसे दरदरा मिलेगा, पर आपको powder बनानी पड़ेगी। यहाँ मैंने पिंच नमक डाल दिया, इसे अच्छे से फेंटेंगे जब तक स्पैचुला पलटने के बाद भी ये पूरी गिरे ना, तब तक हमें फेंटना है। लगभग दो से तीन मिनट अच्छे से फेंटेंगे। और ये cookies बना के एयर टाइट डब्बे में तीन महीने रूम टेम्परेचर पे रहेगा और खाइए, और हेल्दी और टेस्टी दोनों है। मैंने यहाँ vanilla essence डाल दिया, one T S P vanilla essence डाल देना, इससे टेस्ट अच्छी आती है। और इसे मैं बेक करूँगी 160 डिग्री पर, 160 डिग्री पर मैं बेक करूँगी इसे। कम से कम इसे लगता है बेक करने में 35 से 40 मिनट कम से कम लगता है। लो रेक पे बेक करिएगा, सेंटर रेक पे तो सबसे अच्छा रहेगा वहाँ बेक करने की। बाकी आपकी ओटीजी, आप सबकी ओटीजी अलग अलग होती है। तो देखिए मैं स्पैचुला पलटी फिर भी नहीं गिरा, ऐसे ही चाहिए। तो मैं इस ब्लेंडर से भी निकाल लेती हूँ क्योंकि फिर बाद में कम हो जाती है, तो इसमें से भी हो सके तो क्लीन करके निकाल लीजिएगा। तो देखिए इसके बाद मैंने क्रीम butter फेंट लिया। इसके बाद मैं ड्राई चीज़ों को इसमें डाल दूँगी। ड्राई फ्रूट जो भी है ना अगर आपके पास, तो दो मुट्ठी चॉप्ड करके डाल दीजिए, नहीं डालना फिर भी चलेगा। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चोको चिप्स डाल देंगे ना तो उनको चॉकलेट दे के वो शौक से खा लेते हैं। उसके बाद चोको चिप्स घर में नहीं है ना तो कंपाउंड चॉकलेट होता है वो भी ले लीजिए।
वो भी नहीं है ना तो अगर आपके पास किटकैट हो तो वो भी डाल दीजिए, वो भी नहीं हो तो डेयरी मिल्क हो तो कोई भी चॉकलेट अगर बच्चों को डालना चाहते हैं तो जैसे मैं ऊपर गार्निशिंग के लिए Oats लगाऊँगी, ड्राई फ्रूट लगाऊँगी, वैसे आप चॉकलेट लगा दीजिए तो शौक से खाएँगे। देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद मैं प्लेट में यहाँ डाल दूँगी ओट। तो यहाँ मैंने रोल Oats डाला है। इसके बाद एक तरफ मैंने ड्राई फ्रूट रख दिया है कि अगर आपको सेल करना है, अगर लोगों को दिखा के जैसे खाना है, चाहे खुद के लिए बस केवल खाना है, तो Oats में कोटिंग कर सकते हैं। नहीं तो क्या करें, सारे ड्राई फ्रूट कट कर लीजिए और एक छोटी सी चम्मच लीजिए, एक साइज़ की cookies होनी चाहिए। इसमें भर के बराबर करके निकाल के इसे गोले बना लीजिए और इसी हिसाब से बनाइए। पर मेरे को अंदाज़ रहता है तो मैं अंदाज़ से अपना बना लेती हूँ कि कितनी कितनी चाहिए तो लगभग मिल जाएगी। इसके बाद गोल करने के बाद कोटिंग करती हूँ। पहले मैं ड्राई फ्रूट Oats को मिक्स करके मैं कोटिंग करती हूँ दिखाती हूँ, पर एक ही दिखाऊंगी आपको। अगर आपको सेलिंग करना है तो ऐसे करिए, आप पहले बार ना आप बनाइए, एक बार खुद के लिए घर के लिए बनाइए और घर वालों को खिलाइए, फिर वो बताएंगे कि कैसे। अगर गड़बड़ हो रहा है तो एक बार फिर बनाइए, तो इतना ना बनाएंगे तो थोड़ा थोड़ा करके बनाइए, हाफ हाफ लीजिए रेसिपी, फिर बनाइए। इसके बाद मैं टोटल केवल रोल Oats रोल Oats से कोटिंग करूँगी। कोटिंग करने के बाद ट्रे में लगा दूँगी। और ट्रे में मैंने पेपर नहीं लगाया क्योंकि ये मेरी रोज़ बेक होती है तो पूरी घिस गई है अच्छे से, तो इसमें ऐसे आसानी से निकल जाती है, चाहे कुछ भी हो कुछ भी हो। तो देखिए मैंने पूरा बना लिया है, बना के रख दी मैंने। इसके बाद मैं ओटीजी में बेक करने को डाल दी थी। जैसे बेक हो रहा था बीच में मैंने आपको दिखाया, ये देखिए बेक होके पूरी आ गई है। ये ड्राई फ्रूट वाली है, ऐसी दिखेगी। और थोड़ी देर 10-20 मिनट इसमें ठंडा होने दीजिए टीन में। इसके बाद मैं कूलिंग रैक पर रख दूंगी, ज़्यादा देर नहीं, 5 से 10 मिनट। इसके बाद एयर टाइट डब्बे में भर के रख दूंगी। और ये cookies बहुत हेल्दी और टेस्टी होती है, एक बार आप ट्राई करो। कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि ये रेसिपी कैसी है, और कमेंट बॉक्स में आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा सब, वहाँ पर जाकर डिटेल देख लेना। तो चलिए फिर कल मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।